फैमिली स्वागत है आपके एक और नई वीडियो में। भाई किसी भी altcoins को exchange के ऊपर लिस्ट होने से पहले कैसे buy करें, ये वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव है आपके लिए। मेक श्योर कि आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखिएगा। अब देखिए इसके तरीके बहुत सारे हैं, उनमें से एक तरीका आज हम देखने वाले हैं। क्या है वो तरीका? उसका नाम है Launchpad. अब क्या होता है Launchpad, किस तरह से काम करता है, आपको कैसे ये हेल्प कर सकता है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए आप देखते होंगे काफ़ी आपके यार दोस्त बोलते होंगे कि भैया मैंने तो exchange पे आने से पहले ही buy कर लिया, जब exchange पे आया तो मैंने बहुत अच्छा पैसा कमा लिया। अब ये जो चीज़ें है ना, ये आप अपने यारों दोस्तों से कहोगे। बस मैं आपका एक लाइक चाहूँगा और कमेंट बॉक्स में एक अच्छा सा कमेंट अगर हो जाए crypto जिंदाबाद का तो भैया मौज आ जाए। अच्छा तरीका हम देखें उससे पहले मैं आपको बता दूं मेरे भाई, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं और ये वीडियो सिर्फ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है, ठीक है। Launchpad पे इन्वेस्टमेंट करना या किसी भी इनिशियल प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना मार्केट में काफ़ी रिस्की हो सकता है। कई बार ये आपको प्रॉफिट और कई बार ये आपको लॉस भी दे सकता है। तो भैया वीडियो को देखकर सिर्फ ये ना चलाएं दिमाग कि यार buy कर लेते हैं, भाई ने बोल दिया, ऐसा मत करना। आप पहले अपनी रिसर्च करना, उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट करना, और करोगे भी तो भैया बहुत कम करना, ठीक है। अब क्या होता है भैया Launchpad, बेसिकली मैं आपको बता दूं, देखिए किसी भी altcoins को buy करने से पहले हमें करनी पड़ती है रिसर्च कि ये altcoins कैसा है, क्या है इसके टोकोनॉमिक्स, ठीक है, कौन है टीम में, कैसी है टीम, कहाँ का इसकी पार्टनरशिप है, ये सब कुछ हमें देखना पड़ता है, तभी हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है। अब ये जो काम है ना, ये बहुत बड़ा रिगरस प्रोसेस है। अब बहुत सारे एक्सचेंजेस हो गए, जैसे कि bitget की बात करें, bitget exchange हो गया, जो कि अपनी टीम को ये काम दे के रखता है कि भैया कोई नया प्रोजेक्ट आए तो नज़र रखना, कोई अच्छा लगे तो हम उसे bitget के ऊपर लॉन्च करेंगे। अब जब लॉन्च की बात आती है तो मेरे भाई कोई भी exchange अपने exchange के ऊपर डायरेक्टली किसी भी altcoins को लॉन्च नहीं कर देते, पहले वो Launchpad के अंदर लॉन्च करते हैं। बेसिकली Launchpad एक ऐसा आप फीचर मान लो किसी भी exchange का जिसमें कि इनिशियल इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर। अब किस तरह से करोगे ये तो मैं आपको बता ही दूंगा, किस तरह से bitget के ऊपर आप कर सकते हो ये भी मैं आपको बता दूंगा। वैसे एक चीज़ मैं आपको बता दूं मेरे भाई, ये Launchpad फीचर बहुत अच्छा है लेकिन रिस्की भी है, क्योंकि आप लोग एक आस लगा के बैठते हो कि भैया जब exchange के ऊपर आएगा तो ऊपर खुलेगा प्राइस, ठीक है, तो आप प्रॉफिट में आ जाओगे। कई बार क्या होता है मैक्सिमम टाइम ऊपर खुल जाता है, लेकिन कई बार भाई नीचे भी खुल जाता है प्राइस, यानी कि जहां पर आपने इनिशियल बाइंग करी थी उस प्राइस से नीचे भी कई बार प्राइस खुल जाता है। ज़्यादातर तो ऊपर खुलता है लेकिन कई बार नीचे भी खुल जाता है, तो उस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। अब मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप Launchpad का यूज़ कर सकते हो bitget के ऊपर, ठीक है, ये मैं आपको इन डेप्थ अब बताने के लिए जा रहा हूं। और एक ऐसा प्रोजेक्ट जो कि bitget के ऊपर अभी अभी लॉन्च पूल में आया है, Launchpad पे आया है, उसके बारे में भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। आ चुका हूँ bitget के ऊपर। अगर आपने bitget के ऊपर अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो भैया मेरा Refferal code use कर लेना। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूंगा लिंक, वहाँ से जाके अगर अपना आप अकाउंट क्रिएट करोगे तो आपको बोनस भी मिलेगा bitget के ऊपर, ठीक है। अगर फ़ायदा देखना है भाई तो आप आ सकते हो, ठीक है। अब मैं होम पेज पे हूँ। होम पेज पे यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा आपको Launchpad का, ठीक है। तो Launchpad के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, बिल्कुल कॉपी ट्रेडिंग के ऊपर है। मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है। यहाँ पर पेज खुल चुका है। मैं आपको बता दूं थोड़ा ये हैवी पेज है तो थोड़ा टाइम लगा सकता है खुलने में, थोड़ा सा वेट आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, invest in the best just before they rocket, यानी कि आप पहले किसी एक प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, वो उड़े उससे पहले। कहने का अर्थ बस यही है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो बहुत सारे प्रोजेक्ट है आपके सामने, हेलो है, उसके बाद बीबी हो है, ठीक है, रीवो है, उसके बाद आप देख लो क्योको है। तो बेसिकली ये आपके प्रोजेक्ट हैं जो कि bitget वालों ने Launchpad के ऊपर लिस्ट करे हुए हैं। इनमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लेकिन एक चीज़ नोटिस करना भाई, जहाँ पर ऑनगोइंग लिखा हुआ है उसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, जिसमें एंडेड लिखा हुआ है यानी कि मेरे भाई उनका जो पीरियड है buy करने का वो निकल चुका है। अब किस तरह से buy करना है मैं आपको हेलो में इन्वेस्टमेंट करके दिखाता हूँ। बहुत सिंपल है। पहली बात आप देख लो हेलो टोकन है क्या, इसके बारे में पढ़ लो कि भैया हेलो है क्या। ये थ्री डी आर्टिस्ट कम्युनिटी है जो कि आ रही है अब crypto के अंदर। इस तरह से आप इसके बारे में पढ़ सकते हो। वैसे मैं आपको बता दूं जो bitget वाले हैं उन्होंने ऑलरेडी इस प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ के उसको यहाँ पर लिस्ट किया होगा। यहाँ पर टोटल एलोकेशन देख लो, लगभग 25 लाख हेलो टोकन यहाँ पर हैं अभी मार्केट में जो कि आएंगे, ठीक है। टोटल एलोकेशन आप देख लो, इतने altcoins की जो है एलोकेशन होगी, इतने हेलो कॉइन्स की एलोकेशन होगी। टोटल टिकट कितने हैं, मात्र दस हज़ार है। ईच टिकट का प्राइस कितना है, लगभग ढाई सौ हेलो टोकन, यानी कि आपको टिकट buy करने होते हैं इसमें एक टिकट में आपको ढाई सौ हेलो टोकन मिलेंगे। और एक हेलो टोकन का प्राइस क्या है, zero point zero two dollars, point zero two dollar, यानी कि एक हेलो प्राइस, एक हेलो कॉइन का जो अभी आपको प्राइस पड़ेगा वो आपको one point seven six rupees पड़ेगा। और कितने आपको buy करने हैं, लगभग आपको ढाई सौ हेलो टोकन buy करने पड़ेंगे एक टिकट के अंदर, यानी लगभग आपको एक टिकट साढ़े चार सौ रुपये तक का पड़ जाएगा। आप उसको डॉलर में कन्वर्ट करके देख लेना। डॉलर में भी मैं आपको बताऊं तो लगभग आपको पाँच डॉलर कम से कम एक टिकट का प्राइस पड़ेगा अभी, ठीक है। अब किस तरह से आपको करना है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, जो भी प्रोजेक्ट आपको buy करना है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद ये भाई आपको ले गए हैं अपने पेज पे, पूरी डिटेल ये आपको देंगे पहले। पर आने के बाद आपको सिंपली जहाँ पर रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल आ रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल ऑलरेडी हो जाएगा। अब किस तरह से होगा, देखो अभी रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं मेरे भाई। अब क्या होगा, एक दो दिन रजिस्ट्रेशन चलेंगे पहले, उसके बाद अब ये टोकन आपको कैसे मिलेंगे स्पॉट वॉलेट पे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहली बात भाई, आपका जो पोर्टफोलियो है ना, जो आपका स्पॉट का पोर्टफोलियो है, ठीक है, उसमें आपके बीजीबी टोकन होने चाहिए। आप कब तक एक्यूमुलेट कर सकते हो मेरे भाई, आप एक्यूमुलेट कर सकते हो दो मार्च तक, क्योंकि फिर तीन मार्च को एक Snapshot लिया जाएगा आपके पोर्टफोलियो का। Snapshot यानी कि एक स्क्रीनशॉट आप मान लो, जिनके पास बीजीबी टोकन होंगे उनको ये हेलो टोकन मिल जाएंगे, ठीक है। और जैसे इसका ओपनिंग प्राइस होगा उसके हिसाब से आप इसमें अर्न कर सकते हो। ओपनिंग प्राइस ऊपर हुआ तो ऑलरेडी आप प्रॉफिट में होंगे, नीचे हुआ तो लॉस में होंगे। तो हेलो टोकन का जो है वो आप कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन ओपन है। अब मैं आपको पास्ट परफॉर्मेंस दिखाने वाला हूँ bitget की कि इन्होंने पहले कैसे रिटर्न दिए हैं लोगों को। बाकी आप एक बार यहाँ भी देख सकते हो, step to joining Bitget launchpad. पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा जो कि मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। उसके बाद 2 मार्च तक आपका रजिस्ट्रेशन होगा, फिर आपको 2 और 3 को Snapshot लिए जाएंगे आपके पोर्टफोलियो के, रैंडमली लिया जाएगा, ठीक है। फिर आपका लॉटरी निकलेगी और लॉटरी में जो भी आएगा मेरे भाई उनको टोकन exchange पे मिल जाएंगे। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, इनकी पास्ट परफॉर्मेंस कैसी रही है। तो भाई मार्च में इन्होंने कुछ altcoins का यहाँ पर अगर आप देख पाओगे तो निकाला था एक, यही launchpad किया था, उसमें कितना कितना प्रॉफिट लोगों ने बनाया है। तो नॉक्ड देख लो आप 76%, उसके बाद ZBC token है एक सौ वन फिफ्टी थ्री परसेंट का रिटर्न दिया था। बॉट ने लगभग 2899% का प्रॉफिट दिया था। फिर क्योको ने लगभग 250% का प्रॉफिट दिया था। अब जून में आप देख लो भाई ये रिवो और बीबीओ आया था, इन्होंने इतना इतना प्रॉफिट दिया था। अब मेरे भाई हेलो आया है, अब देखना पड़ेगा हेलो कितना रिटर्न आपको देता है। लेकिन एक ही तरीका है इसको एक्लोमेट करने का, वो ये है कि स्पॉट पे आपको बीजीबी टोकन होल्ड करने पड़ेंगे। तो भाई ये थी मेरी वीडियो, बताइएगा आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना।